Hello friends, welcome to our channel. Friends, हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे रिलेशनशिप एंड एनालॉजी टेस्ट। जी हाँ, जैसे कि अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं और जो इसमें इम्पोर्टेंट फैक्ट्स, ठीक है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ऐसे ही आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, रटना जरूरी नहीं है, पहले समझना जरूरी है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम क्वेश्चंस के थ्रू समझेंगे जो भी आ, आपके रिलेशनशिप प्लस एनालॉजी यानी कि दास जो सादृश्यता परीक्षण है उसको हम कैसे अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले तो आ, आपको ये पता होना चाहिए, हम बेसिकली जो भी है स्टार्ट कर रहे हैं और जो आपका संबंध एवं सादृश्यता यानी कि एनालॉजी टेस्ट है वो आपके तीन जो है टॉपिक पे आधारित है, ठीक है। पहले तो आपका आ जाता है वर्ड बेसिस यानी कि शब्द पर आधारित, और नेक्स्ट आपका आ जाता है संख्या पर आधारित, और नेक्स्ट आपका अक्षर पर आधारित, ठीक है, यानी कि लेटर बेसिस। तो इन तीनों टॉपिक पे पूरा आपका जो भी रिलेशनशिप एंड एनालॉजी टेस्ट है आधारित होता है और इसी के अकॉर्डिंग आपके क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो आज है आपका रीजनिंग का फर्स्ट पार्ट, ठीक है, और हम प्रैक्टिस सेट भी करेंगे। तो चलिए पहले देख लेते हैं आ, कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और उसके माध्यम से हम अच्छे से समझेंगे। सबसे पहले देखो आपकी स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिख रहा होगा जो कि अभी देखो भोपाल संबंधी मध्य प्रदेश, तो भुवनेश्वर संबंधी क्या होगा। ऑप्शन आपको यहाँ चार दिख रहा है, गुजरात, उड़ीसा, राजस्थान, अरुणाचल। तो फ्रेंड्स ऐसे आपके मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखो आ, आपको मतलब एग्जाम में इतना टाइम नहीं मिलता कि आप ज़्यादा मतलब इस एक ही क्वेश्चन पर टाइम गवाओ, इसीलिए आपको अच्छे से ये प्रैक्टिस करना होगा और आपको अच्छे से समझना होगा। सबसे पहले तो देखो आपको मतलब ऐसे क्वेश्चन दे दिया जाएगा और आ, ये आपका हो सकता है कि राजधानी के बेस पर क्वेश्चन हो, जैसे आपको पता होना चाहिए। इसमें आपको दिख रहा होगा जो भोपाल है ये आपका मध्य प्रदेश की राजधानी है, है ना। ये आपको भी पता होना चाहिए जो मध्य प्रदेश की राजधानी आपका भोपाल होता है। तो सेम आपका यही जो है भुवनेश्वर का जो मतलब किसका कैपिटल है आपको ये भी पता होना चाहिए। तो उड़ीसा का, जो उड़ीसा की राजधानी होता है वो भुवनेश्वर होता है। तो फ्रेंड्स इस टॉपिक से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं राजधानी से रिलेटेड, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। I hope कि अब आप अच्छे से समझ गए होंगे और भी हम क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन के माध्यम से हम इस टॉपिक को बहुत ही अच्छे से समझेंगे, ना कि रटेंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, कि सहारा संबंधे अफ्रीका तो थार संबंधे क्या होगा। तो फ्रेंड्स आपके सामने अभी चार ऑप्शन दिख रहे हैं। फर्स्ट आपका Bharat, second Pakistan, third Rajasthan और फोर्थ आपका है एशिया। तो अब देखो ध्यान देने वाली बात यहाँ क्या है, आपको पता होना चाहिए। ये जो सहारा है, अगर आप जीके मतलब अच्छे से पढ़ोगे तो इन क्वेश्चनों में कोई दिक्कत नहीं आएगी। सहारा आपकी एक मरुस्थल है, ठीक है, और ये आपका अफ्रीका जो है इसमें सहारा मरुस्थल महाद्वीप में पाया जाता है, ठीक है। और यही अगर हम थार की बात करें तो फ्रेंड्स एशिया महाद्वीप में जो है आपका थार मरुस्थल पाया जाता है। तो ये आपको पता होनी चाहिए और इसी से रिलेटेड आपके क्वेश्चन मतलब घुमाकर पूछ दिया जाता है बड़े बड़े एग्जाम्स में। तो फ्रेंड्स I hope कि अब आप अच्छे से समझ गए होंगे। अब हम जानेंगे आपका नेक्स्ट संख्या पर आधारित क्वेश्चन, ठीक है। तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन जैसे कि अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि छः संबंधे तेरह तो ग्यारह संबंधी क्या होगा। आपको ऑप्शन भी यहाँ चार दिख जाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप इसे दो तरीकों से कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपको मतलब अच्छे से जो टेबल्स हैं वो याद करना होगा, ठीक है। उसके बाद से आपको स्क्वायर प्लस आपको क्यूब याद करने होंगे, तब आपको मतलब इजीली ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकेंगे। बहुत ही आसानी से आप क्वेश्चन को देखते ही सॉल्व कर देंगे, लेकिन इसके लिए आपको मतलब अच्छे से तैयारी भी करनी होगी। तो ये तो अभी बेसिक है, जैसे कि अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब आप चाहें तो आप यहाँ देखो, इसमें आपको कितने का गैप दिख रहा है, आप ऐसे भी क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ आपको जो है आ, सात का गैप दिख जाएगा, है ना। और अगर ऐसा ऐसे नहीं होता तो आप यहाँ से ये भी कर सकते हैं कि छः छः गुना यानी मतलब कि छः और इसके दो गुना है तो बारह। तो आप इसे टेबल्स के माध्यम के माध्यम से भी कर सकते हैं कि आ, तो हम इसे टेबल्स के माध्यम से भी कर सकते हैं, जैसे कि सिक्स टू जा, ठीक है, बारह ट्वेल्व और प्लस इसमें एक अगर हम ऐड करते हैं तो आपके इक्वल यानी कि बराबर में तेरह आ जाएगा। सेम आपका यही प्रोसेस इसमें भी लगाएंगे, ग्यारह ग्यारह टू जा आपका हो जाएगा बाईस, बाईस प्लस वन करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा तेईस। तो इसमें आपको ऑप्शन जो है सी तेईस दिख रहा है, तो आपका यही करेक्ट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स अभी ये बहुत ही बेसिक है, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है जैसे कि अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और आप यहाँ देखो आपका दिया है कि ग्यारह संबंधे एक सौ पच्चीस, तो पंद्रह संबंधे क्या होगा। तो अब आप यहाँ देखो आपको कुछ बड़े अंक मिल गए हैं, तो अब आपको क्या करना होगा, जैसे कि फ्रेंड्स अब आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि अब आपको मतलब कुछ बड़े अंक दिख रहे होंगे। तो अब आप यहाँ घबरा जाते हो कि यहाँ क्या हुआ है, मतलब ये कैसे आएगा। तो इसलिए मैंने पहले ही बोला कि आपको आ, स्क्वायर प्लस क्यूब पहले से ही पता होना चाहिए, ठीक है। एक बार याद कर लेंगे तो भूलेंगे नहीं। और अगर आप चाहो तो हम आपको मतलब एक वीडियो सेपरेट वीडियो प्रोवाइड कर देंगे उससे रिलेटेड, क्योंकि ये जो आपके क्वेश्चन होते हैं वो स्क्वायर प्लस क्यूब से रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं सिंपली क्या हुआ है कि ग्यारह का स्क्वायर हुआ है, ठीक है। तो अगर हम ये करके देखते हैं ग्यारह इंटू ग्यारह इक्वल एक सौ इक्कीस, ठीक है, प्लस अगर हम इसमें चार करते हैं तो आपका कितना आ जाता है, तो एक सौ पच्चीस, वन ट्वेंटी फाइव आपका जो है इक्वल करके आ जाता है। अब सेम हम ऐसे ही करेंगे तो आप देख सकते हैं, करेंगे पंद्रह इंटू पंद्रह इक्वल इक्वल आपका हो जाएगा दो सौ पच्चीस, ठीक है। तो उसके बाद से हम क्या करेंगे, जैसे हमने इसमें किया, इसमें प्लस चार ऐड कर दिया ना, तो इसमें भी हम दो सौ पच्चीस में प्लस चार ऐड करेंगे तो आपका कितना आएगा, फाइव फोर प्लस करेंगे तो आपका नौ, उसके बाद से आपका यहाँ दो प्लस दो, मतलब कि करेक्ट आंसर आपका कितना आया, तो two two nine, two hundred two nine. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जैसे कि अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ये आपका लेटर से रिलेटेड है और ऐसे भी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स अब देखो इसमें क्या हुआ है, आप पहले देख सकते हैं ए सी ई संबंधी एफ एच जे। तो चलिए हम देख लेते हैं कि इसमें क्या हुआ। सबसे पहले आप देखो ए सी ई, इसमें आप देख सकते हो कितना गैपिंग दिया गया है, तो ए बी सी यानी कि आपको इसमें प्लस टू, ठीक है, प्लस टू इसमें आप मानो, फिर सी ई, ठीक है, फिर सी ई प्लस टू, उसके बाद से आप देख सकते हो एफ एच जे, यानी कि इसमें आप ई एफ प्लस वन होगा, ठीक है। उसके बाद से आप देख सकते हो एफ जी एच प्लस टू आपका यहाँ होगा, ठीक है। उसके बाद से भी आपका प्लस टू यहाँ हो जाएगा। मतलब ये जो प्रोसेस है आपका टू प्लस टू प्लस करके जो है ये सारी प्रोसेस गई है। तो अब आपको सिंपली क्या करना होगा, आप देख सकते हैं अब हमें के एम ओ, उसके बाद से आपको यहाँ चार ऑप्शन मिल जाएंगे। तो आपको सिंपली करना कुछ नहीं है, पहले अगर आपके पास ऑप्शन है तो आप ऑप्शन के साथ ट्राई करें, ठीक है। तो मान लो हम पहला अगर ऑप्शन लेते हैं पी, एक मिनट, के एम ओ, उसके बाद से आपका अगर हम पहला लेते हैं पी आर टी, ठीक है। उसके बाद से हम क्या करेंगे, तो आप सिंपली यहाँ देख सकते हो, यहाँ भी आपको प्लस टू, यहाँ भी आपको प्लस टू, यहाँ आपका जो है प्लस वन, ठीक है। फिर आप यहाँ भी देख सकते हो प्लस टू, फिर आपका यहाँ भी प्लस टू, मतलब कि ये इसके अनुसार जो है सही बैठ रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, तो आपका पी आर टी। तो फ्रेंड्स ऐसे ही आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है जो कि इम्पोर्टेंट है और देखो इसमें आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है और क्या हुआ है हम बहुत ही अच्छे से जानेंगे। तो सबसे पहले तो आप ये देखो क्या हुआ है, ए एक, तो सबसे पहले अब आपको यहाँ ये जानना होगा कि ये ए बी संबंधित फाइव कैसे आया है। तो हम जानेंगे ए बी, तो इसको अगर आपके आ, मतलब क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है तो आप ए को एक, ठीक है, और बी दो, आप ऐसा मतलब कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है आंसर लाने के लिए। इसके अकॉर्डिंग आप ऐसा करिए, ठीक है, ए और यहाँ बी। अब इन दोनों का आपको स्क्वायर करना होगा, ठीक है। स्क्वायर करने के लिए अब आप स्क्वायर करिए, एक का एक का स्क्वायर कितना होगा, एक ही होगा, फिर दो का स्क्वायर कितना होगा आपका चार होगा, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, अब आप यहाँ प्लस करेंगे तो फाइव हो जाएगा। उसी प्रकार सेम सेम आपको जो है बीसी का करना है, तो आप बीसी यहाँ लिखकर उसके बाद से पहले से मतलब ए तो है नहीं तो ये दो प्लस आपका ये थ्री। अब आपको इसका स्क्वायर करना है, जैसे ही आप स्क्वायर करेंगे तो दो का स्क्वायर चार हो जाएगा और तीन का स्क्वायर आपका और तीन का स्क्वायर आपका नौ हो जाएगा। और अगर हम इसको प्लस कर देंगे तो आपका ऑप्शन आ जाएगा तेरह। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, तेरह। I hope कि अब आप अच्छे से ये जो क्वेश्चन है ये समझ गए होंगे। आपको सिंपली यहाँ एक ऐसे ही आपको मतलब यहाँ लाया गया है, ठीक है, और फिर इसका स्क्वायर करके प्लस फाइव कर दिया गया है। इसी तरह हम इसको भी करते हैं, बी को सी मतलब टू इसका थ्री, इसके बाद से हम अगर इसका स्क्वायर करते हैं तो टू का फोर प्लस तीन का नौ स्क्वायर होगा और इसको हम ऐड करते हैं तो आपका तेरह आ जाएगा। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको अच्छे से ये क्वेश्चन समझ गए होंगे और ये बहुत ही अभी बेसिक सी क्वेश्चन है। हम इसका प्रैक्टिस सेट भी करेंगे जो भी आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, और वीडियो पसंद आती है तो आपसे एक लाइक की उम्मीद करते हैं और जो भी आपके दोस्त फ्रेंड्स मित्र हैं उनको ज़रूर शेयर करें ताकि उनके लिए भी हेल्पफुल हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर आप नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसके अभी एक दो पार्ट्स और आएंगे तो वेट कीजिए नेक्स्ट वीडियो का। तब तक के लिए thanks for watching.